क्वेश्चंस में क्या बोला है? और थोड़ा क्वेश्चंस को समझेंगे ना तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। जैसे ये क्वेश्चंस में देखिए ए फोर की वैल्यू सेवन दिया है ए सेवन की वैल्यू फोर दिया है और ए टेन की वैल्यू पूछ रहा है। जब भी इस तरीके का क्वेश्चन हो ना, जैसे देखिए ए फोर की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है। एक मिनट मैं पेन ले लेता हूँ, ठीक है हाँ। ए फोर की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है। एक मिनट सॉरी आया नहीं क्लिक किए बट आया नहीं, अब आ गया, ठीक है। अब आपके पास हमारा पेन आ गया। ए फोर जो है, आप यहाँ पे देखेंगे तो उसकी वैल्यू दिया है सेवन, ठीक है। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो ए सेवन की वैल्यू दिया है फोर, मतलब देखिए आगे बढ़ के छोटा हो जाता है। अच्छा इसको अगर मैं ऐसे बनाऊं, कई बार इसको सॉल्व किया है, ए फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ, A plus three D equal to seven, और ये वाला जो यहाँ पर जो इक्वेशन है ना, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, A plus six D equal to क्या लिख दूंगा मैं, फोर, ठीक है। थोड़ा सा मैं एक थोड़ा सा ये रफ कर लूं, मतलब ये वाला, ठीक है, हाँ। अब मेरे पास इसका सोल्यूशन कर दूंगा। देखिए लीनियर इक्वेशन जैसा है, टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन जैसा है। अभी यहां से मैं इसको सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं, सब्ट्रैक्शन करूंगा, ठीक है। सब्ट्रैक्शन में करते हैं तो क्या होता है कि ये पूरी वैल्यू में से ये वैल्यू माइनस करते हैं, मतलब ये भी माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो गया और ये भी माइनस। तो यहाँ से ए और ए तो कैंसिल, प्लस माइनस, यहाँ थ्री और ये माइनस सिक्स डी है, थ्री डी में से माइनस सिक्स डी किए तो थ्री डी आएगा और माइनस का साइन है, बड़े वाले का साइन लगाते हैं। यहाँ पे देखेंगे सेवन माइनस फोर कितना हो गया, थ्री। अब यहाँ पे d equal to three upon minus three हो जाएगा, मतलब d की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन। अब ये वाला आप किसी एक में पुट कर दो, जैसे देखो a plus three D equal to seven. अब a की वैल्यू मुझे पता करना है, यहाँ पे देखो थ्री पे माइनस वन का मल्टीप्लीकेशन इक्वल टू सेवन, यहाँ पर a three और माइनस प्लस माइनस माइनस हो गया, थ्री वन जा थ्री इक्वल टू सेवन, ये माइनस थ्री इधर जाएगा तो a की वैल्यू कितना आ गया, सेवन प्लस थ्री, a की वैल्यू आ गया क्या आपका टेन। अब हमको चाहिए क्या, हम हमको चाहिए ए टेन। देखिए ए टेन इक्वल टू क्या हो जाएगा, A plus nine D, A की वैल्यू है टेन प्लस नाइन और डी की वैल्यू माइनस वन। अब यहाँ पे टेन और वन, देखो प्लस माइनस हो गया माइनस, नाइन वन जा नाइन, टेन में से नाइन माइनस हुआ तो वन आ गया। तो वन कौन सा ऑप्शन है भाई, यहाँ पर डी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाता है। इस तरीके के क्वेश्चंस आप देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए।